नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Google Pay अकाउंट का upi pin कैसे change करें। अगर आपको Google Pay अकाउंट का upi pin पहले से याद है उसको भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको Google Pay अकाउंट का upi pin याद नहीं है, आप भूल चुके हैं, तब भी आप अपने Google Pay अकाउंट का upi pin को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। दोस्तों अभी के समय में Google Pay अकाउंट का upi pin को चेंज करने का एक नया प्रोसेस आ चुका है। बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में हम सीखने वाले हैं कि Google Pay अकाउंट का upi pin को कैसे change कर सकते हैं। बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो यहाँ पे मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ, यहाँ पे आप अपने Google Pay अकाउंट का upi pin को चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपने Google Pay अकाउंट का जो upi pin पहले ओल्ड पिन, जो पुराना पिन है उसको भूल चुके हैं, तब भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना Google Pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पे अपना upi pin को चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपली आपको यहाँ पर राइट साइड आपको यहाँ पर ऊपर देखने मिलेगा प्रोफाइल को लोगो। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस प्रोफाइल लोगो पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना upi pin को चेंज करने के लिए, बदलने के लिए सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर देखने मिलेगा, यहाँ देखेंगे आप setup U P I payment method. बस क्या करेंगे, आपको सिंपली यहाँ पर देखने मिलेगा एक छोटा सा एरो, इस एरो पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका बैंक आ जाएगा। यानी आपके Google Pay में जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा, जितना भी बैंक अकाउंट लिंक होगा, यहाँ पे सारा बैंक आपको स्टेप बाय स्टेप शो करेगा। तो सिंपली मेरा यहाँ पे Google Pay में एक ही बैंक अकाउंट लिंक है, वो भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। तो यहाँ पे आपका बैंक नेम आ जाएगा। सिंपली क्या करेंगे, आपका जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा उस बैंक अकाउंट पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिल जाएगा। यहाँ पे आपका अकाउंट जो इन्फॉर्मेशन देखने मिलेगा, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपका जो नेम होगा, यहाँ सारा कुछ आपको देखने मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं दो ट्रिक से बताऊंगा कि एक आप तो अपना अगर आप upi pin, अगर आप पुराना जो ओल्ड upi pin है अगर आप उसको भूल चुके हैं उसको कैसे पता करेंगे, और आपको अगर upi pin पता है और यहाँ पे आप चेंज करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बताऊंगा कि आप अगर अपना upi pin भूल चुके हैं उसको कैसे पता करेंगे। तो सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे साइड आपको यहाँ पर देखने मिलेगा, देखेंगे फॉरगॉट upi pin. बस क्या करेंगे, आपको फॉरगॉट upi pin पे आपको यहाँ पर सिंपली नीचे में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद यहाँ पे आपको देखने मिलेगा enter your debit A T M card information, यानी आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपका जो एटीएम कार्ड होगा, एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट, आपका जो एटीएम कार्ड के ऊपर में नंबर लिखा होता है उस नंबर को आपको लास्ट वाला जो लास्ट वाला जो अंक होता है सिक्स डिजिट, उस नंबर को आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद आपके ए टी एम कार्ड में मंथ और ईयर लिखा हुआ था, आपके ए टी एम कार्ड के ऊपर जो मंथ होता है, जो एक्सपायरी मंथ जिसको बोलते हैं मंथ और ईयर, उस मंथ और ईयर को आपको इन इस बॉक्स में भरना और आपका ए टी एम कार्ड का जो भी सिक्स डिजिट लास्ट वाला सिक्स डिजिट नंबर आपको यहाँ पर भरेंगे और यहाँ पे अपना मंथ और ईयर भरेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना एक्सपायरी जो मंथ और ईयर और यहाँ पे अपना ए टी एम कार्ड कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट नंबर यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ए टी एम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट नंबर और यहाँ पे अपना एक्सपायरी और मंथ फिलअप करने के बाद सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे, हाँ यहाँ पे आपको देखने मिलेगा ब्लू कलर का एरो। बस क्या करेंगे, आपको इस एरो पर क्लिक करेंगे। जैसे एरो पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। देख सकते हैं इस तरह से देखने मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपका ओ टी पी आएगा और ओ टी पी आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा ओ टी पी जो है ऑटोमेटिक फिलअप हो चुका है और यहाँ पे मुझे एक मैसेज भी मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपका ओ टी पी फिलअप नहीं होता ऑटोमेटिक तो आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहां पर फिलअप करेंगे। यहां पे देख सकते हैं enter six digit bank O T P, यानी बैंक की तरफ से आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहां पर फिलअप कर देगा। यहां पे आपका ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता तो यहां पे आपको खुद से फिलअप करना होगा। यहां पे अपना ओ टी पी को फिलअप करने के बाद उसके बाद क्या करेंगे, आपको यहां पर नीचे साइड यहां पे आप देखेंगे आपको देखने मिलेगा एरो, इस एरो पर क्या करेंगे आपको यहां पर क्लिक करेंगे। जैसे यहां पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहां पे आपको देखने मिलेगा, यहां पे ऊपर देखेंगे set six digit U P I pin, यानी आपको जो नया यूपीआई पिन आपको यहां पर बना लेना, यानी आप Google Pay के लिए एक नया सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन आपको यहां पर बनाना होगा। तो चलिए यहां पे मैं एक सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन यहां पे टाइप कर लेता हूं। यहाँ पे अपना सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन टाइप करने के बाद सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में देखने मिलेगा राइट का ऑप्शन, बस क्या करेंगे आपको इस राइट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फिर से देखने मिलेगा confirm six digit U P I pin, यानी आपने जो यूपीआई पिन अभी अभी टाइप किए उसी यूपीआई पिन को आपको दोबारा यहाँ पर टाइप करना होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना दोबारा यहाँ पे यूपीआई पिन को टाइप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन दोबारा टाइप करने के बाद उसके बाद क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में देखने मिलेगा राइट का ऑप्शन, बस क्या करेंगे आपको इस राइट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे मेरा यहाँ पे यूपीआई पिन अपडेट हो चुका है, यूपीआई पिन मेरा यहाँ पे चेंज हो चुका है और आपको एक मैसेज भी आ जाएगा कि आपका यूपीआई पिन चेंज हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो यूपीआई पिन है यहाँ पर सक्सेसफुली मेरा चेंज हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपना यूपीआई पिन को चेंज कर सकते हैं अगर आप अपना यूपीआई पिन भूल चुके हैं। और दोस्तों यहाँ पे दूसरा ट्रिक है कि आप आपको अगर ओल्ड पिन यानी आपका ओल्ड जो था पुराना यूपीआई पिन अगर आपको पता है तो यहाँ पे आप कैसे चेंज करेंगे। तो यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर बैक आ जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। पूरी तरह से आपको क्या करेंगे, बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद सिंपली क्या करेंगे, फिर से आपको यहाँ पर ऊपर साइड देखने का प्रोफाइल लोगो, इस प्रोफाइल लोगो पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे देखने मिलेगा आपका नेम वगैरह आ जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, फिर से आपको यहाँ पे देखने मिलेगा सेट अप पेमेंट मेथड। तो यहाँ पे क्या करेंगे, आपको एक छोटा सा एरो देखने मिलेगा, इस एरो पर यहाँ पे क्लिक करेंगे। एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा। फिर से क्या करना, आपको अपना बैंक पर जो भी बैंक अकाउंट होगा यहाँ पे उस बैंक अकाउंट पर आपको यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका सारा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको यूपीआई पिन को चेंज करने के लिए आपको अगर पुराना यूपीआई पिन आपको पता है तो वो चेंज करने के लिए क्या करेंगे, सिंपली आपको यहाँ पर देखेंगे आपको राइट साइड आपको देखने मिलेगा थ्री डॉट, इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे।
थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे change upi pin, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने मिलेगा change upi pin. बस क्या करेंगे, आपको change upi pin पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखने मिलेगा enter six digit old U P I pin, यानी आपका जो पुराना यूपीआई पिन है उस यूपीआई पिन को आपको यहाँ पर डालना होगा। यहाँ पे अपना यूपीआई पिन डाल डाल देना। डालने के बाद क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में राइट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या होगा, आपका जो नया यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं वहाँ पे आप नया यूपीआई पिन डालेंगे। उसके बाद कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे क्या होगा, आपका जो यूपीआई पिन है यहाँ सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से अपने Google Pay अकाउंट का यूपीआई पिन को बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हैं।